हेलो, तो क्या हाल चाल है भाई आप सभी के, सब ठीक ठाक तो चल रहा है ना। तो दोस्तों ये है आज मेरे पास Redmi का सेवन ए और I think दो तीन दिन पहले मैंने इससे रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि मैंने आपको बताया था कि उस टाइम I think China में जो miui twelve का अपडेट है वो Redmi seven A के लिए रिलीज़ किया गया था। तो उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बहुत जल्द इंडिया में भी हमें ये अपडेट रिसीव होता हुआ देखने को मिलने वाला है। तो फाइनली अभी एक दिन पहले ही Redmi seven A Indian variants के लिए यहाँ पर लेटेस्टली miui twelve का जो अपडेट है वो हमें मिलना शुरू हो चुका है। अभी मैं आपको इसके बारे में एक सबसे बड़ा डाउट क्लियर कर दूं, इसका अभी बल्क रोल आउट शुरू नहीं किया गया है, यानी कि ये एक बीटा फेज में है, यानी कि कुछ कुछ ही ऐसे यूजर्स होने वाले हैं जिनको ये अपडेट अभी मिलेगा। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए क्या आपको ये अपडेट अभी ऑफिशियली मिला है या नहीं। दोस्तों इस वीडियो को छोड़कर बिल्कुल ही मत जाइएगा, अगर अभी तक आपको आपके Redmi seven A में ये अपडेट नहीं मिला तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखते रहिए। तो अभी मैं आपको आपके Redmi seven A में बिना रूट किए जो अपडेट है उसको इंस्टॉल करना भी सिखा देता हूं। तो काफी डिमांडिंग इस वीडियो की थी, बिना टाइम वेस्ट के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो को मैं बिल्कुल आराम से बनाने वाला हूं, बिल्कुल सेटिस्फाई तरीके से, बिल्कुल भी जल्दबाजी में इस वीडियो में यहां पर नहीं करने वाला हूं। हालांकि इतना कुछ हमें मतलब हार्ड सा इशू देखने को नहीं मिलता, मतलब कि ज़्यादा हार्ड प्रोसेस है, लेकिन इस तरह की जो भी चीज़ें होती हैं अगर उनको आप संभल कर करें तो ही आपके लिए यहाँ पर काफ़ी बेहतर हो सकता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो जरूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। हमारा आज का लाइक टारगेट है सौ लाइक, तो मुझे उम्मीद है कि सौ लाइक आप कंप्लीट कर देंगे और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर देंगे। आप बिना टाइम वेस्ट किए देखिए, सबसे पहले इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इस फाइल का लिंक दे दिया है, बिल्कुल ऑफिशियल लिंक है जो कि Xiaomi ने ऑफिशियल अपने वेबसाइट पे भी मेंशन करा हुआ है। वेबसाइट पे I think नहीं होगा तो थर्ड पार्टी सोर्सेज पे ये हमें मिल जाता है। तो वो जो लिंक है वो मैंने यहाँ पर इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उससे सबसे पहले उस फाइल को डाउनलोड कर लीजिए। I think one point seven G B का वो फाइल है, तो सबसे पहले आप उस फाइल को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। जैसे ही आपने उस फाइल को डाउनलोड कर लिया है, सबसे पहले आपको आपके स्मार्टफोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद जो अबाउट फोन का सेक्शन है उस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद सिस्टम अपडेट पे क्लिक कीजिए और माफ़ कीजिएगा मैं यहाँ पर अपने स्मार्टफोन का इंटरनेट भी ऑन कर लेता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं बिल्कुल अपने स्मार्टफोन के सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन पे पहुँच चुका हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर तीन डॉट्स दिख रहे हैं, देखो तीन डॉट्स आपको दिख रहे हैं, तभी मैं आपको बोल रहा हूँ इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए। तीन डॉट्स आपको जैसे दिखेंगे तो आपको यहाँ पर चूज अपडेट पैकेज का ऑप्शन मिल रहा है। तो जस्ट सिंपली मैं आपको इसे एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस पैकेज से आप सिर्फ उन्हीं रोम को इंस्टॉल कर सकते हैं जो कि Xiaomi के लिए उसी डिवाइस के लिए ऑफिशियल रोम्स हों, कोई और रोम्स इससे इंस्टॉल नहीं हो सकती। उसके लिए आपको रूटिंग वगैरह का सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन चूज़ अपडेट पैकेज से आप जो ऑफिशियल रोम होती है उस डिवाइस के लिए उनको इंस्टॉल कर सकते हैं। बिल्कुल आपकी चीज़ कंफर्म कर दी। अगर आपके पास चूज़ अपडेट पैकेज का ऑप्शन नहीं आ रहा है यहाँ पे, तो आपको जस्ट सिंपली क्या करना है, देखिए जो आपका miui eleven का लोगो है इस पर आपको जस्ट सिंपली ऐसे क्लिक करते रहना है और आपको यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन शो हो जाएगी कि जो एडिशनल सर्विसेज हैं वो आपके स्मार्टफोन के लिए अवेलेबल कर दी गई हैं। तो हाँ, अगर आपको ये चूज़ अपडेट वाला ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो इस पर जस्ट सिंपली टैप कीजिए, वो आपका यहाँ पर इनेबल हो जाएगा। इसके बाद जैसे चूज़ अपडेट पैकेज आप कर देते हैं तो वो फाइल आपको यहाँ पर फाइंड करनी होगी जो कि आपने मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करी हुई है। तो I think कि मैंने यहाँ पर ये जापिया से ट्रांसफ़र करी हुई है, तो आपको जस्ट सिंपली ये देख लेना है कि आपने किस फोल्डर में इसे सेव करके रखा है। इसके बाद आप देख सकते हैं M I U I pine in global version twelve dot zero dot one. तो ये है वो file, one point eight G B की फाइल यहाँ पर दिखा रहे हैं। तो यही वो फाइल है जो कि हमें यहाँ पर इसको इंस्टॉल करना है। जस्ट इस पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद जो ओके का ऑप्शन आपको दिख रहा है ओके पे आप क्लिक कर दीजिए और इसके बाद यहाँ पर रिट्राइविंग इन्फो का ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिल चुका है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना है। बिल्कुल ये चीज़ हमारी सक्सेस हो चुकी है और कुछ इसी तरह की जो अपडेट है मैंने अपने Redmi के Note five Pro में भी इंस्टॉल की थी, तो वो वीडियो भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। तो कुछ इसी तरह से होगा, just simply reboot and update कर लीजिए। अगर अभी तक आपको ये प्रोसेस समझ में नहीं आई है तो आप वीडियो का जो टाइम लेंथ है उसको थोड़ा सा स्लो करके बैक जाकर फिर से देख सकते हैं। तो अगर आप इस अपडेट का मजा उठाना चाहते हैं तो आपको ये इस तरह से करना होगा। खैर इस अभी आपको इस वीडियो को छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना, जैसा कि मैंने आपको बताया बिल्कुल ध्यान से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो डीक्रिप्ट ये जैसे ही हो रहा है तो डीक्रिप्ट होने को ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पर लेने वाला है। देखिए दोस्तों, थोड़ा सा अगर आप यहाँ पर टाइम अपना इन्वेस्ट कर देते हैं, जितना भी ये पाँच सात आठ मिनट का वीडियो बनता है, तो आपको बिल्कुल कुछ अच्छा खासा यहाँ पर नॉलेज लग जाएगा कि अगर आपके पास Xiaomi का कोई और स्मार्टफोन भी है तो उसमें आपको किस तरह से ये अपडेट्स यहाँ पर इंस्टॉल करने हैं। तो कुछ इस तरह का जो मेथड है वो मैं यहाँ पर अपना रहा हूँ। तो डीक्रिप्टिंग होने को ये जैसे ही लगेगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर हमें जो अपडेट है वो कुछ उसी वे में इंस्टॉल होती हुई देखने को मिलेंगी जिस वे में जो ओ टी ए अपडेट आप नॉर्मली अपने स्मार्टफोन में कोई भी इंस्टॉल करते हैं। तो जैसे ही ये अपडेट यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है उसके बाद मैं आपके पास आता हूँ, तब तक आप देखिए कि किस तरह का ये जो इन्फॉर्मेशन है हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है।
दोस्तों बिल्कुल अभी ये हमारी जो प्रोसेस हमने यहाँ पर कंप्लीट करी तो बिल्कुल अच्छी तरह से सक्सेसफुल तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। तो इस तरह से आप अपने Redmi seven A में जो miui twelve का update है उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन पहले भी दे दी थी कि ये एक बीटा अपडेट है, तो इसमें आपको कुछ छोटे मोटे बग्स फेस करने को मिल सकते हैं। तो अगर आपको कुछ ऐसे बग्स मिलते हैं तो वो तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे ही और कंपनी को भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो जरूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और अब तो हमने अपने Redmi seven A में miui twelve को इंस्टॉल कर लिया है, तो आप नीचे जरूर से कमेंट करके बताइए और कौन कौन सी वीडियोस आप इसके बारे में देखना चाहते हैं। दोस्तों बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और इसके साथ ही जो बेल का आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ऐसे शानदार वीडियो के साथ। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।